आज की वीडियो में हम लोग फिर से देखने वाले हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स जो की एक अच्छे खासे अप्ट्रेंड में हैं और काफी जादा बुलिश लग रहे हैं जो आपके लिए अच्छे हो सकते हैं कुछ टाइम के लिए कि आप उनमें होल्ड कर सकते हो और अपना प् देखोगे गाड़्फरेंड में चल रहा था और फाइनली हम लोग को यहाँ पे कहीं entry लेने का मौका मिला और हम लोग ने entry करी चरेंट ली स्टॉक बहुत ज़़ा बुलिश दिख रहा है बट इसको एक बार देख लेते हैं कि इसमें हम लोग ने कितना प्रॉफिट बनाय और ये है आपका Godfrey Phillips, जिसमें आपको 8% के आसपस का profit दिख रहा होगा, इसके पीछे का पूरा का पूरा reason क्या, अगर आप ये देखोगे Godfrey Phillips का, जैसे मैंने आपको NTPC का trend दिखाया था, Godfrey ने अपना all time high breakout दिया था, और उसी पे आके stock support ले रहा था, और हम लोगों ने क आपीज ज़्यादा bullish है, तो अभी भी still लोग hold कर रहे हैं, और मैं चाहता हूँ कि आगे भी hold करें, जब तक हम लोगो at least इसमें 2100 के levels नहीं दिख जाते हैं, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है, तो चलिए अब Nifty का view ले ले लेते हैं, ज़रा short में, और उसके बाद मैं साथ stock share करने वाला हूँ. 2000 को break करके उपर closing दे दे, अगर अभी तो ये भी हम मान सकते हैं कि यहां से हमलों का downtrend है, वो खतम हो चुका है, and maybe sideways trend start हो सकता है, लेकिन ये तभी होगा जब Nifty यहां से थोड़ी बहुत bullishness दिखाएगा, अगर Nifty वापस से नीचे आ जाता है, तो हम लोग कुछ भी नहीं कर trading, तो इसी के हिसाब से मैं आपको यहां पर stock suggest करने वाला हूँ, कि अगर Nifty आपका weak होता है, तो stocks को avoid करिएगा, trade के लिए आप सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए जाएगा, तो अगर आप लोग 50 EMA वाली strategy जानते हो, तो जितने भी banking stocks हैं, उसमें mostly आपको यही देखने को मिल रहा है कि 50 EMA का breakout आया है, और retest आ चुका है, जो भी strategy की बारे में नहीं जानता है, यहाँ पर मैं उपर pin कर दूँगा उस वीडियो को, तो आप जाके उसमें देख सकते हो, तो आगे अगर हम लोग बढ़े हैं, तो करूर वस से bank हम लोग आज का पहला stock होने जो है आपका 90 रुपीज से लेकर 100 रुपीज तक का, तो यह 10% का एक पूरा zone है, जो यहाँ से stock ने बहुत बार resistance भी लिया है, और नीचे भी आया है, जासकि आप यहाँ पर भी देख सकते हो, बट फिलहाल stock ने क्या करा है, कि इस level को breakout कर दिया है, अब इसके बाद breakout देने 50 EMA, अब यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा होगा, कि 50 EMA का breakout आ चुका है, हम लोग का trading style क्या है, कि हम लोग 50 EMA के breakout के बाद retest का wait करते हैं, और उसके high पर हम लोग buy करते हैं, जिसका की win rate हम लोग का around 70-80% रहता है, अगर आप अच्छे market conditions में entry लेते हो, तो जैसा क अच्छा win rate आपको strategy का देखने को मिलेगा, otherwise इतना जादा कुछ खास strategy काम नहीं करेगी, अगर आप इसको अपने हिसाब से buy करोगे, या फिर एक तरीका और है, जिससे आप इसमें buying कर सकते हो, वो है आपका ये, कि जब ये trend line break हो जाए, इसके उपर एक candle close हो जाए, तब आ आप यहां के entry लेने के बारे में सोच सकते हो, और जो आपका stop loss होगा, वो stop loss अगर आप थोड़ा safe stop loss रखना चाहते हो, तो आप रख सकते हो 95 के नीचे, जो कि अच्छा का सा बड़ा stop loss हो जाएगा, इस से थोड़ा सा चोटा stop loss आपका होगा, इस red candle का low, जो कि आपका 98 आपका अज का second stock है IOC, अब यह वाला stock काफी लोगों का बहुत ज़्यादा favorite है, काफी लोग चाहते हैं इसमें buying करना, तो इसके बारे में मैं आपको एक चीज़ बता दूँगी, currently stock हम लोगा downtrend में चल रहा था, यह है आपका weekly chart, तो इस हैसाब से देखिएगा कि काफी time से stock में एक downtrend था, लेकिन यहाँ पर हम लोगों क्या देखने को मिल रहा है, downtrend में एक reverse head and shoulder, अब कभी भी आपको picture perfect नहीं देखेगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे, तो आपको समझ भाएगा कि यह है इसका एक shoulder, यह है इसका complete head, यह है इसका दूसरा shoulder, तो अगर इत जरूरी है, वो मैं आपको यहाँ पर clear कर देता हूँ, अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हो, आपको पसंद आ रहे है, तो like जरूर कर देना, धान से और चैनल को subscribe भी कर लेना, तो आगे अगर हम लोग बढ़े और देखें कि यह जो अम लोग की trend line है जो यह overall पूरा pattern बना रही है, यह जो आपका level है, एक बर यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यह है 83 का, तो अगर हम लोग का 83 का level breakout होता है, किसी अच्छी bullish candle से, उसके बाद ही आप यहाँ पर entry लेने के बारे में सोचना, तब जो आपका stop loss होगा, वो इस swing low के नीचे होगा, अब य क्या रहेगा कि जब यहाँ पर breakout के बाद, retest पर आप buy करो, time duration इसमें कितना लगेगा, कम से कम 3-6 महिने अलिख सकता है, आप जानते हो कि IOC में इतने ज़्यादा violent momentum नहीं आते हैं, कि वो सीधे-सीधे एक महिने में जाके आपको 50% के return दे देगा, तो यह चीज बहुत ज़ online का breakdown दे दिया, अब मैं ऐसे क्यों यहाँ पर show कर रहा हूं, मतलब जब already stock में एक breakdown आ चुका है, तब यहाँ पर buying क्यों करें हम लोग, तो इसका भी reason 1 है, जो मैं आपको दिखा देता हूँ, यह हम लोग खोलते हैं अपने EMAs, अब EMA में हम लोग को क्या देखने को मिल रह तो अगर stock नीचे आ जाता है, तो हम लोग को entry ही नहीं मिलेगी, तो simple सी बात, stock हम लोग का देखना एकदम किसी भी खराब चीज नहीं, अगर आप इसको अपनी watchlist पर रख रहे हो, कुछ आपका जाएगा नहीं, आपको सिर्फ इस पर नज़र रखनी है, लेकिन अगर rateist हो तो whatsapp community join कर सकते हो, बट उससे पहले अगर आप चाहो तो जो channel पर आपको join button दिखता होगा, उसको जाके आप click कर सकते हो, वहाँ पर आपको basic course मिल जाएगा, जिससे आपकी सारे doubts clear हो जाएगे, so फिलाल के लिए यह था हम लोग का second stock and third stock थोड़ा special है, तो चलिए उस पर चल कर सकते हो, जिससे हम लोग वहाँ पर आपको बता देएगे कि क्या procedure है, जिससे आप join कर सकते हो, तो फिलाल के लिए उन्होंने ये वाला chart share करा था, इसमें मैंने ज्यादा कुछ add-on नहीं करा है, छोटी सी चीज मैंने एक add करी है, जिसको हम लोग resistance मान सकते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसका analysis और देखते हैं कि actually मैं इसमें हम लोग को क्या करना चाहिए, और currently क्या हो रहा है, तो यहाँ पर मैं EMAs ओपर नहीं करने वाला हूँ, तो जितने भी लोग डरते हैं indicator से, वो अराम से बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, complete हम लोग तब हम लोग मानें कि stock weak है, otherwise अपने previous support से stock bounce कर जाता है, और ऊपर चला जाता है, एक अच्छा खासा pattern मना के, तो यहाँ अगर हम लोग देखेंगे अभी क्या हो रहा है, again इसी support line पे stock आया, और यहाँ से stock ने bounce back ले लिया, हम लोग का जो buying price होना चाहिए, वो वहीं का होना जब हम लोग को लगी कि 100% यहाँ पे एक up move आ सकता है, सिर्फ और सिर्फ पाटन मनाने से हम लोग को entry नहीं मिलती है, हम लोग को देखना है कि इसमें हम लोग कैसे conviction मिल रहे है, तो सबसे पहले तो एक यह आपकी trend line बनती है, अगर आपकी यह वाली trend line break हो जाती है, तो हम ल बार फिर यहाँ पे इसने double bottom बनाया था, फिर यहाँ पे आके इसने एक zone बनाया, नीचे किया stock, तो यह जो आपका पूरा का पूरा zone है, 760 से लेकर 780 तक, यह zone बहुत ज़्यादा important है, तो अगर इसके उपर stock जाता है, तब आप entry करिए, otherwise आप यहाँ कहीं entry करिए, जिससे आपका stop loss छोटा हो, क्योंकि अगर आप trend line के close पे कहीं enter करोगे, तो आपका बहुत ज़्यादा stop loss होगा, जो अगर hit हो भी जाएगा, तो आपका ज़्यादा कुछ जाएगा नहीं, लेकिन अगर यहाँ से profit होना start हो गया, तो आपका एक अच्छा खासा risk reward ratio अचीव हो जाए करे गजर्वी से एक हो उगर हो खास का, लेकिन अगर, खासा नहीं होगा सेपित हो नहीं, जो आपका जँर जभ जगरुख कर एक होगा ज़現在 कर वोगा, जग जज़े होगा हो यहाँ हो तो प्लेंद Bardzo Sutry, जो से एक होगा होगा, थैं से